Hello friends, recipe Pitara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम रंग बिरंगे चिप्स को घर पर बनाएंगे, बिल्कुल भी मार्केट स्टाइल, बिना किसी सांचे के। इन चिप्स की खास बात यह होती है कि इस चिप्स को बनाना जितना आसान होता है उतने ही जल्दी यह सूख भी जाते हैं। तो चलिए रंग बिरंगे चिप्स को घर पर बनाना ट्राई करते हैं। तो इस चिप्स को बनाने के लिए मैंने लिया है एक कटोरी, छोटी कटोरी से नाप करके मैंने चावल का आटा लिया है। मैंने होममेड चावल का आटा लिया है, आप चाहें तो मार्केट से भी चावल का आटा मिलता है उसे ले सकते हैं, या तो चावल को धो करके अच्छी तरह से सुखाकर मिक्सर जार में पीस करके बना सकते हैं। तो मैंने जिस कटोरी से नाप करके चावल का आटा लिया था उसी कटोरी से नाप करके मुझे पानी डालना है। तो लगभग एक कटोरी मैंने पानी डाल दिया है और इस तरह से घोल बना लिया है। घोल में कोई भी गुठलियाँ ना रहें, इस बात का ध्यान रखें। तो उसी कटोरी से नाप करके तीन से चार कटोरी मुझे पानी इसमें डालना है। तो लगभग दो कटोरी पानी मैंने डाल दिया है और दो कटोरी पानी इसमें और भी ऐड करेंगे। तो मैंने कटोरी से नाप करके दिखाया नहीं है, मैंने कप में उतना ही पानी लिया था जितना कि मुझे आटे में डालना था। तो घोल अच्छी तरह से रेडी हो गया है। अब हम चूल्हा ऑन करेंगे और उसमें रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई को गर्म नहीं करना है, कढ़ाई रख करके तुरंत उसमें घोल डाल देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए घोल को गाढ़ा करेंगे। चावल का आटा आप कोई सा भी लें, लेकिन चावल का आटा बहुत ही महीन होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। तो कढ़ाई देखिए धीरे धीरे गर्म हो रहा है और घोल भी गाढ़ा हो रहा है। घोल को गाढ़ा करने के लिए कोई भी मोटी तली का कढ़ाई ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे, कोई भी लम्स इसमें ना पड़ने पाए, इस बात का ध्यान रखें। तो लगभग चार मिनट हो गए हैं और देखिए आटा गाढ़ा हो गया है। तो इसी तरह से गाढ़ा करना है, आटा पूरी तरह से पक जाए और गाढ़ा भी हो जाए। अभी हम कढ़ाई को चूल्हे से नीचे उतारेंगे और घोल को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है। इसी के साथ मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दूंगी। चिप्स में नमक थोड़ा कम ही रहे तो अच्छा रहता है। तो एक छोटा चम्मच मैंने लिया था, उसी चम्मच से एक चम्मच ऐड किया है नमक, आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। तो नमक को अच्छे से मिक्स करेंगे और घोल को तीन बराबर भागों में डिवाइड करेंगे। आपको जितने कलर्स इससे बनाने हैं उतने भागों में आप डिवाइड कर सकते हैं। मुझे तीन कलर बनाना है, इसलिए मैं इसे तीन भागों में अलग करूंगी। यह रंग बिरंगे चिप्स बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं, तो यदि आपके घर में बच्चे हैं तो इस तरह से चिप्स आप ज़रूर बनाइएगा, आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आएंगे। इस चिप्स को मैंने स्पेशल होली के लिए बनाया है, आप जब चाहें तब बना सकते हैं। तो देखिए एक भाग में मैं थोड़ा सा येलो फूड कलर ऐड कर रही हूँ। आपको जो भी कलर पसंद हो या आपके घर में जो भी कलर अवेलेबल हो आप उसे ऐड कर सकते हैं। तो येलो कलर रेडी हो गया है। दूसरा कलर मैंने लिया है ऑरेंज, ऑरेंज को भी मिक्स करेंगे। तो दो कलर मैंने इस तरह से रेडी कर लिया है और तीसरा कलर के लिए मैं वाइट ही रहने दूंगी, उसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे।
और हाँ, इस चिप्स को बनाने के लिए तीन पॉलीथीन लेंगे जिसमें हम कोन बनाएंगे, तो पॉलीथीन रेडी रखें। और चिप्स को बनाने के लिए मैंने एक बड़ा सा प्लास्टिक लिया हुआ है, इस तरह से कटिंग बोर्ड पर रख दिया है और हल्का सा ऑयल लगा करके मैं इस तरह से ग्रीस कर लूँगी ताकि चिप्स सूखने के बाद अच्छे से निकल सकें। और कोन बनाने के लिए मैंने इस तरह से पॉलीथीन लिया हुआ है, तो किसी भी गिलास या कटोरी में रखें इस तरह से। और इसमें मैं रखूँगी घोल जो मैंने चावल का बना करके रखा है कलरफुल। तो सबसे पहले ऑरेंज रखेंगे और पॉलीथीन को ऊपर से इस तरह से मोड़ते हुए लॉक कर देंगे। इसमें मैं पतला वाला रबर बैंड लगा दूंगी जिससे कि कोन खुले ना। तो इसी तरह से तीनों पॉलीथीन में तीनों कलर्स के घोल भर करके इसी तरह से लॉक करके रखना है। तो कोन बन करके रेडी है। कोन को इस तरह से हम कैंची से किनारे का भाग कट करेंगे जिससे कि आसानी से निकल सके घोल और चिप्स बन सके। तो इस कोन से आप मनचाहे कोई भी शेप के चिप्स बना सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो इस तरह से देखिए मैं बना रही हूँ। अगर यह शेप आपको पसंद है तो ज़रूर बनाइएगा। इसी तरह से तीनों कोन से हम मनचाहे शेप के चिप्स बना लेंगे। और हाँ, इसी के साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please please recipe Pitara channel को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर बेल आइकन के घंटे को प्रेस करें, जिससे मेरी हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो देखिए इस तरह से मैंने ऑरेंज कलर से चिप्स बनाकर रेडी कर लिए हैं। दूसरा कोन है वाइट, मैं इससे बना रही हूँ। ये सर्कल शेप में दे रही हूँ, आपको जो शेप पसंद हो वो बना सकते हैं। इस चिप्स को बनाकर आप धूप में दो से ढाई घंटे के लिए छोड़ दें। अगर अच्छी धूप है तो दो से ढाई घंटे में यह चिप्स सूख जाते हैं, नहीं तो आप दिन भर के लिए भी इस चिप्स को सुखाएं। बहुत ही अच्छे से सूखने के बाद ही आप चिप्स को स्टोर करें। फ़िलहाल तो अभी होली आने वाली है, तो इस होली के लिए आप ज़रूर इस चिप्स को बनाइएगा। चिप्स के कलर्स और डिज़ाइन दोनों ही बहुत अच्छे लग रहे हैं, बिल्कुल भी मार्केट स्टाइल लग रहे हैं ना। आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बाकी बचे घोल से भी चिप्स इसी तरह से बना करके रेडी कर लें। तो अभी मैं धूप में सुखाने जा रही हूँ इस चिप्स को। पूरे एक दिन धूप में सुखाने के बाद चिप्स रेडी हो गए हैं। देखिए बहुत अच्छे से सूख गए हैं सारे चिप्स। मैं एक तोड़ करके दिखा रही हूँ, देखिए कितने अच्छे से टूट रहे हैं। अब मैं इसे फ्राई भी करूँगी। तो मैंने तेल गरम किया है मीडियम टू हाई फ्लेम पर। तीन से चार चिप्स मैं तेल में डालूंगी, जितने चिप्स आराम से फ्राई हो सके। तो इस तरह से उलटते पलटते हुए चिप्स को फ्राई करेंगे। देखिए कितने अच्छे से चिप्स फ्राई हो रहे हैं। इनका साइज़ भी फ्राई करने से डबल हो रहा है। तो इस तरह से चिप्स जब भी आपको खाना हो आप फ्राई करके चिप्स का आनंद लें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।